नमस्ते मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगी आप लोग बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल स्वाति भक्ति एंड ब्लॉग में। आप सभी से वीडियो शुरू करने से पहले निवेदन करना चाहती हूँ कि हमारे वीडियो को पूरा देखा कीजिए और पसंद आने पर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए। मैं आप सभी के लिए बहुत ही खास वीडियो लेकर के आती हूँ पूजा पाठ से रिलेटेड, जिसे जानकर आपको पूजा पाठ करने में बहुत ही ज़्यादा सहायता मिलेगा। अगर आपको किसी भी तरह का वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। पूजा पाठ से रिलेटेड या आपको किसी भी तरह की जानकारी चाहिए, जैसे कि पूजा व्रत कब शुरू करें, उद्यापन कब करें, व्रत करने का नियम क्या है, पारण में क्या खाएं क्या ना खाएं, व्रत में कितने बार खाएं, आपको मैं सारी बात की जानकारी दूंगी। वीडियो पसंद आने पर प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों, इस बार सावन एक नहीं पूरे दो महीने का लगने वाला है। सावन शुरू होने ही वाला है, यानी कि आज दो तारीख है और फिर चार तारीख को हमारा सावन प्रारंभ हो जाएगा। आप सभी को बता दूं कि इस बार सावन चार जुलाई से लेकर के इकतीस अगस्त तक चलेगा। बीच में खरमास होने के कारण सावन एक की जगह दो महीने का हो गया है। आज मैं आपको बताऊंगी कि सावन शुरू होने से पहले कुछ खास नियम आप सभी को करने होंगे, यानी कि अपने घर के मंदिर से कुछ चीज़ हटानी होंगी, घर से हटाने होंगे और साथ ही साथ सावन के बाद उस सामान का प्रयोग नहीं करना है। इसलिए वीडियो को प्लीज़ लाइक कर लीजिए और चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको मैं बता दूंगी आज कि पहला सोमवारी का पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा, क्योंकि पूजा के शुभ मुहूर्त में पूजा करना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना गया है। अगर आप दिन भर में कभी भी पूजा करती हैं तो वो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन कोई ना कोई पूजा का शुभ मुहूर्त होता है जिसके अंतर्गत आपको पूजा पाठ कर ही लेना चाहिए। आप सभी को बता दूं दोस्तों कि इस बार सावन आप सभी को पता है एक नहीं दो महीने का है, पूरे आठ सोमवार इसमें होने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि हर साल हम लोग आठ नहीं बल्कि चार या पाँच सोमवारी ही करते थे।
ग्यारह साल पहले ऐसा ही संयोग आया था कि उस बार भी आठ सोमवार हुआ था। उस समय भी जो शुभ समय आया था, शुभ फल आया था, इस बार भी आपका सावन बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। इसलिए सावन करना, करने से ना चूके। हर एक व्यक्ति को कम से कम अगर आप सोमवार नहीं कर सकते हैं तो उस दिन स्नान आदि करने के बाद शिव जी पे जल अर्पित ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस बार सावन बहुत ही ज़्यादा शुभ है। आपकी कोई भी मन की मनोकामना को पूरी करनी है तो इस बार के सावन में शिवलिंग पे जल चढ़ाना ना चूके। अब मैं आपको बताती हूँ कि सावन के कुछ खास नियम क्या हैं जो सावन शुरू होने से पहले ही आपको करना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप अपने घर की अच्छे तरीक़ा से साफ़ सफाई कर लीजिएगा, यानी कि घर में जो कहीं-कहीं मकड़ा का जाला जो रहता है वह नहीं होना चाहिए, क्योंकि सावन बहुत ही ज़्यादा शुभ है, उतना ही ज़्यादा पवित्र सावन है। तो इस बार आप कम से कम घर की अगर आप साफ़ सफाई नहीं करती हैं या पहले से आपका घर साफ़ सफाई है तो मंदिर के एक एक कोने को आप ज़रूर साफ़ सफाई कर दीजिएगा। अगर आप अपने घर में मंदिर बनवा के रखी हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो जहाँ पे भी आपके घर में भगवान का स्थान है वहाँ पे अच्छे तरीक़ा से साफ़ सफाई हो जाना चाहिए। साथ ही साथ सावन में हम लोग प्रयोग करने वाले हैं काला तिल, घी, रुई का बाती। इस तरीक़ा से आपके मंदिर में जो भी सामान है उसे ध्यान रहे कि साफ़ सुथरा स्थान पे ही रखना है। और पहले से अगर आप तिल, गुड़ या जो भी आप प्रसाद भोग में रखती हैं उसके जगह आपको इस बार के सावन में थोड़ा सा मिश्री भी घर लाना है, यानी कि मिश्री चीनी का छोटा-छोटा टुकड़ा वह भी लाना है और सावन के आठों सोमवार में इस प्रसाद का प्रयोग करना है। साथ ही साथ घर में से आप लहसुन प्याज को भी हटा दीजिए। अगर आप इस बार के सावन में लहसुन प्याज नहीं खाती हैं या नहीं खाते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ होगा। अगर आप सावन में लहसुन प्याज खाते हैं तो इससे भी कोई बुरा नहीं है, लेकिन आपको इस सावन में कम से कम लहसुन प्याज नहीं खाना चाहिए। इसलिए आप अपने घर से लहसुन प्याज भी हटा दीजिए और उसके बाद अपने अगर मंदिर में कुछ भी इधर-उधर का सामान है तो वह भी ज़रूर हटा दीजिएगा। अब मैं आपको बता दूं, जैसा कि आप सभी को पता है 4 जुलाई से सावन शुरू हो जाएगा, यानी कि मंगलवार से सावन शुरू हो जाएगा। तो सोमवार को आप सभी को नहाए खाए ज़रूर करना चाहिए। अगर आप सोमवार को बाल नहीं धोती हैं, खासकर स्त्रियां महिला बाल नहीं धोती हैं, तो आप मंगलवार को भी स्नान आदि करने के बाद पूरे अच्छे तरीक़ा से स्वच्छ हो जाइए, क्योंकि हम लोग लहसुन प्याज मीट मछली इत्यादि खाते हैं तो हमें सावन के पहले सर पे से नहा करके शुभ जरूर होना होता है। इसलिए आप लोग चाहे तो सोमवार को या मंगलवार को नहाए खाए कर सकती हैं। अब मैं आपको बता दूं कि सावन का पहला सोमवार इस बार 10 जुलाई को होने वाला है। 10 जुलाई को पहला सोमवार है तो उसके भी कुछ खास नियम होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि 10 जुलाई को सावन का पहला सोमवार है, तो आप 9 तारीख को ही बाल पे से नहा लीजिएगा, यानी कि यह कहलाए कि आप नहाए खाए 9 तारीख को ही कर लीजिएगा सावन के सोमवार का। अच्छे तरीक़ा से साफ़ सुथरा हो जाने के बाद अगले दिन सोमवार के दिन आप स्नान आदि करने के बाद साफ़ सुथरा कपड़ा पहनने के बाद पूजा पाठ कर सकती हैं। पहला सोमवार का पूजा का जो शुभ मुहूर्त रहेगा, जो कि बहुत ही खास और शुभ है, वह रहेगा सुबह छः बजकर दस मिनट से लेकर के आठ बजकर पंद्रह मिनट तक। अगर आप सुबह छः से छः बज के दस मिनट से लेकर के आठ बज के पंद्रह मिनट के अंदर पूजा कर लेती हैं तो बहुत ही ज़्यादा शुभ होगा। या अगर किसी कारणवश अगर आप चाहती हैं तो छः बजे के पहले भी पूजा कर सकती हैं, और अगर किसी कारणवश आप आठ बजे तक पूजा नहीं कर सकती हैं तो फिर आप बारह बजे के पहले कम से कम पूजा आपका संपन्न हो जाना चाहिए, क्योंकि बारह बजे के बाद दूसरा पहर घुस जाता है। इसलिए कोशिश कीजिएगा कि कम से कम पूजा का अगर शुभ मुहूर्त में आप पूजा नहीं कर पा रही हैं तो बारह बजे के पहले आपको कर लेना है। यह थी सोमवार के पहले सोमवार की पूजा की शुभ मुहूर्त। पहला सोमवार में भी आपको कुछ खास चीज़ जरूर करना है हर एक व्यक्ति को, यानी कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्त्रियां ही कर सकती है या ऐसा नहीं है सिर्फ पुरुष ही कर सकते हैं। हर एक व्यक्ति को पहला सोमवार में शिव मंदिर जाना ही जाना है। अगर आपके घर के आसपास शिव मंदिर नहीं है तो कम से कम अपने घर में भोला बाबा के आगे अगर आपके पास सक्षम है तो सात बेलपत्र चढ़ाइए, नहीं तो पांच भी चढ़ा सकती हैं। चढ़ा करके और कच्चा दूध, गाय का कच्चा दूध जरूर चढ़ाइएगा। ऐसा करके अगर आप पहला सोमवार शुरू करती हैं तो आपका हर एक सोमवार मंगलमय होगा और इस बार का सावन आपके लिए भी बहुत ही खास होगा। इसलिए आप लोग कम से कम पाँच या सात बेलपत्र चढ़ा करके और फिर दूध चढ़ा करके अपने पूजा को आप प्रारंभ कर सकती हैं। अगर आपको जानना है कि किस तरीक़ा से हम लोग भोला बाबा को प्रसन्न करें, पूजा पाठ इत्यादि करके, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर आप पूछिएगा। साथ ही साथ एक बात और मैं बता दूं कि जब भी आप पूजा पाठ कर रही हैं, तो उसके बाद मंदिर के नीचे बैठ करके आसन पे आपको बैठना है, खाली ज़मीन पे नहीं बैठना चाहिए। उसका भी एक कारण होता है, जानना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आसन पे बैठ करके ओम नमः शिवाय का आपको 108 बार जाप करना है। हाथ में पुष्प ले लीजिएगा, उसके बाद ही आप जाप करके वह पुष्प भोला बाबा पे चढ़ा दीजिएगा। उसके बाद आप अपना पूजा संपन्न कर सकती हैं। साथ ही ध्यान रहे कि कितने बार दिन भर में पारण करें। सोमवार में सुबह में फलाहार करें और रात्रि में करें, या सिर्फ रात्रि में करें, या तीन टाइम करें। अगर आपको जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आप सभी के लिए उस पर वीडियो ला करके ज़रूर दूंगी। तो यह थे सावन के कुछ खास नियम जो आपको सावन के पहले ही करना है। और सावन सोमवारी का बहुत ही ज़्यादा शुभ मुहूर्त है जिसके अंतर्गत आपको पूजा करना है, और अगर नहीं कर सकती हैं तो 12 बजे के अंतर्गत आपको पूजा कर ही लेना है। तो इस तरह से आप पूजा कीजिएगा सावन सोमवार में, तो आपकी जो भी मन की मनोकामना है ज़रूर पूरी होगी। उम्मीद करूंगी बताया हुआ सारा चीज़ पसंद आएगा। पसंद आने पर वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।